इसको इसका objective question answer करेंगे इसके पहले इसका first part का वीडियो बना चुके हैं जिसको यह exam देना है 9th class के बच्चे को खास करके description box में link दिया हुआ होगा link touch करके आप पहला part का देख सकते हैं और आये समय नहीं बरबाद करते हैं हम लोग इसको पढ़ते हैं line by line हिंदी जानते हैं हम लोग objective करेंगे रटने का काम नहीं करना है अर्थ को समझ करके हम लोग को question answer करना है इस्टाट करते हैं the emperor और अरंग जे एंपरें करत क्या होता है सम्राड और अरंग जे भी सम्राड थे एक राजा थे न बेंड बेंड लगा दिया बंद कर दिया क्या चीए दा प्लेइंग आफ अम्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट कर्ड पुंगी एक म्यूजिकल क्या है और अरंगेंड क्या है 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 समराठ है ल流 नियुक्त एम मेल hoowei और अनवी द्रुवारा में राज़ा के द्रुवार में रोयल रमेशिडेंस किसे सिरु मतिए अरा राज रवार को साही द्रुवार को फोर क्यों उत और यह खोर एट्थ हाड वो स्रील अन्पिलिजेंट शॉंड जो की स्कल जो था एक तिक्षा अन्पिलिजेंट साउंड कर्कर साउंड थास प्लिजेंट नहीं था अन्पिलिजेंड शुकाद नहीं असुकाद दोनी divorced इसी और सब्मक्स कि apa tre unpres diagnost साउंड के कारण स्रील अन्पिलिजेंट साउंड के कारण और कौन बेन करवाया कहां बजाया जाता था रोयल रेसिडेंस में पुंगी विख्याम दा जेनरिक नेम फॉर रीडेड नौाज मेकोज कहता है पुंगी का जो नम था एक जेनरिक नम था और ये रीडेड नौाज मेकर था मतलब कि बंस से बना हुआ बासूरी था नौाज मेकर मिंस नौाज करने वाला मैक मिंस करना नौाज मिंस सुर्गूल सुर्गूल करने वाला था बासूरी बासूरी सुरेन करता है और क्या करता है यानिके, समान नाम था, यह पूंगी जो हो गया, एक जैनरिक नेम हो गया यह प्रचलित नाम हो गया, समाने नाम हो गया जो की, बस से बना होगा एक बासुरी था बस का बनावा बास हो रही था उसी का समान नम क्या हो गया वदिकर few had thought कुछ लोगों ने सोचा that it would one day be revived एक दिन या revived क्या जाएगा पुनर जिवित क्या जाएगा now few had thought that it would it would one day be revived एक दिन इसको क्या क्या जाएगा रीभाइब पुनर जिवित क्या जाएगा उसको ben कर दिया न अब बारवर अब फैमिली और professional musicians देखे कहता है एक बारवर था थाकूर था नाई था अब फैमिली अब प्रोफेशनल musicians देखे एक तो music सिखना साक से होता है इसलिए सिखता है एक म्यूजिक के द्वारा ही हमको पैसा कमाना है वह इसमें तब उसको कहते है प्रोफेशनल म्यूजिशियन और सौक से म्यूजिक बजाने सिख लिए तो वह म्यूजिशियन कलाएगा लेकिन हम इसलिए म्यूजिक सिखे हैं हमको लाइप में म्यूजिक से ही पैसा कमाई करना और हमारा बाल बच्चा भी वही करेगा उसका बाल बच्चा भी वही कर रहा है था हम लोग प्रोफेशनल म्यूजिक बजाना इसलिए प्रोफेशनल म्यूजिशियन्स का उस फेमली को पूराफिमली का प्रोफेशन जो था में रशक्का माव्थनदा पुराफिम्ली का जो धन्दा तो वो म्यूजिक बजाना था इसलिए प्रोफेशनल म्यूजिशं फैमली का उसको उसी फेमली का एक क्या था बाराबार था वाबर है इम्स 8啥न का बच्शे कला रोयल decline इसका इकसेस कार्थ होता है एकशेस की लिख चाइब एकसेस जिसका पहूच था रोयल पहले तक यह निका साही दरवार तक है उसका चाहता है एकसेस मिस अप्रोच अप्रोच पहुंच अप्रोच ना किसको एकसेस है यह नियुक्त किसको एप्रोच है रोयल पहले का वह वार वार को दिस या हैं दौनर्य। कर दिया कि इंप्रोच सुधार करनेंगे टौनल क्वाल इपन हो कर देंगे इन अवाज को थेंगे होरा है एक को क्या त्रूनल क्वालिटी को यह कंते हैं उसको क्या कर देंगे बदल kriegen और टाइनल वाइलिटी बदल देना में सावाज बदल console कि तो गई 있습니다 फिस फैप ही विद और है निपूणाौोरा डूर। दोध रहते हुआद थी तरह चूब भाइप में यो लगटी हो जागा shorten लिए और उसुस पाइप में क्या क्या होल था नेचुरल रहता है विए प्रकृतिक रूप से छेद आप रहता है लागाए ब्राडर जो लंबा भी ता और मोटा है यह केंगे कि यह ऐख दां झाप झाल जाधा और जैदा मजरो जीए करदिया समें बासरी किया उभी तो इसी का मास का है उसमें लेचरेल हो रहता है उसमें वह और है इतर से वर्टिकली ना? इन होल में किya क्या किसी को को क्या किसी को ओपनिग ऐसे करकर के बचैने संच रहा है ,Band करके खोल के , बच जाताता… rather chi Сам पे भ技 और खुल देता है , सबरीबार के बचयाता है ? soft and the melodious sound were produced, पूरा soft or melodious sounds, मधूर आवाज produced उत्पन हुआ उस से, बस पैसे चाहता, अब objective पर आते हैं, who improved the sound of sound quality of the pungi, pungi का sound quality यानि टोनल quality किसने बदला था, बार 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 ने बदला था, तेक उतर क्या जाया चार नमा, which instrument got the name readied noise maker, काता किस instrument का नम हो गया, बंस का बनावा बासुरी, pungi का नम हो गया था, readied noise maker उसी को बोलेते न, बंस का बनावा ये बासुरी, how many holes were made on the body of the pipe, seven hole क्या गया था, चार नमार हो गया, what does access to mean, काता यह access का अर्थ क्या होता है, पहुँच होता है न, what does access to mean, access का अर्थ क्या होता है, inaccessible, accessible, out of reach, पहुँच से बहार, none of these, इन में से, accessible means excessive होता है, ठीक में, access का अर्थ accessible ही होगा, accessible means भी approach होता है, को दिकर, आगे बढ़ें, तो उतर क्या जाएगा, accessible, access का क्या हो जाएगा, accessible, अब second passage करते हैं फिर, the sound of the सहनाई, began to be considered as pieces, देखते हैं, काता है यह जो सहनाई का जो अवास था, sound था, the sound of the सहनाई, सहनाई का जो अवास है, begin हो गया हो, to be consider, उसको मन लिया गया, तू भी consider माना जाता था, auspicious, पवित्र, शूब, auspicious means, पवित्र, शूब, यहनि कि, जैसे कि बड़ा बड़ा घंटी का आवाज आता है, बहर बहर में, अगर, morning के time में, तो हम लोग क्या समझते हैं, कि कोई मंदीरी में बज़रा, auspicious sound, उसको माना लिया, उसी परकार काता है, अगर कहीं सहना ही बज़रा है, समझो, वो सुब मोर तो पवित्र घड़ी होगा, बहर मुझे, एंड, फॉर दीस रीजन, और इसी auspicious के कारण, पवित्रता के कारण, इसी कारण से, for this region, इसी कारण से, इसी स्टील प्लेड, अब भी एक बजाया जाता था, in temples, और इसका मुलेगा तू टेंपल में बजाएगा है, एंड, इस एन, इंडिस्पेंसेबल कॉम्पोनेंट, और एक आवस्यक अंग बन गया, इन, इन, इस, पैंसेबल कॉम्पोनेंट मिस, अवस्यक अंग, इन, इस पैंसेबल कॉम्पोनेंट मिस, इसको आप री हार लग बनायाता है हिंदे में, अवस्यक अंग समझ ढोँ, और यह आवस्यक अंग हो गया इनी north Indian wedding का, कि नोर्थ। नौर्थ इंडिया नौ। इंडिया नौर्थ। इंडिया में भारत का उतरी भारत में अगर कोई भी मृडिंग होता है साधी होता है तो ये उसका पूंगी बजाना बजा जाता एक तो पहले तक साधी में स्बाजाव आएगा बेंट पाटी आएगा बड़ां दूरी लेकर के ना पुंगी वगर लेकर के अरो बजाता था साधी में पूरा उसका आवाज ही आलग ऊता था सूर ऑफ तो उस नचनियां आते लड़का ही कपड़ा पहन लेती लड़की का और वो नवस्ती थी उसब दिरी साप लोग पता ने देखेंगे नहीं तो डीजे आता है सब बैट पाटी खतब ने तो पहले पूरा बजाया जाता था ता के बढ़े भलो मस्ती लगता था उसमें भी डीजे जाता मजा आता था आर्ट विसलिए उत्त्र भारत में इंदेन स्फेंसेवल कंपोनेंट मोणा आवश्ठ अंग मने गया का नौर्थ इंडिया का वेडिंग का इन इंडिसपेंसेवल कोंपोनेंड बने गया वदिकर इन पास्ट और बाद में सेहणाई वाजपार्ट अब अनौबत और आप नाइन इंस्टुमेंट्स फॉंड एट रोयल कोज अब देखे हैं क्या करा है इन पास्ट मनकबाद में सेहना ही वाज पार्ट ऑफ दा नौबत ये नौबत का एक अंग मने क्या अनौबत समझते हैं नौबत बुलते हैं बिल्कुल सही बात है बजती है पंच नौबते वहां पंच बजा का समझते हैं को सेहनाई वाज फाट इग्व अब ये नौबत कता है नौतरा का बजा का क्या बन गया एक पाट बन गया और नौतरा का बजा कहा होता था traditional का था और traditional assembled of nine instruments नौतरा के नौतरा के बजाओं का जो समू हुआ करता था उसका एक पार्ट बन गया उसको नौतरा के बजाओं का समू को पहले समझे यहां जरा सा जरा सा मैं इसको फिर इसे बता देना चाहत का हूँ काता है इन दा पार्ट बाद में सेहनाई वाज पार्ट ऑफ दर नौतरा किसका पार्ट हो गया आया काता है इस नौतरा कूरा थो और यहांस पड़ो सहनाई वाज दा पार्ट सहनाई वाज दा पार्ट ऑफ traditional ensemble of nine instruments नौ यंद्रों का ना नासंओर eक समय में जो बचर का करन साथ करके उसका यह एक पाथा क्alalat सौर्ण परकर दा लुद्र में उत्रा करको किसी करुद्रा का फ्रकार 9 instruments इस जमाने में नौबा यंटंत्रों का संब्हीं ग्रीशनल था, हम तो नौब उसको क्या कहते हैं आगे बढ़ाते हैं और यह कहां बजा जाता था पॉंटेट रोयल कोड इनिक साही दरवार में राजा महराजा के दरवार को बोलता है राजा का दरवार को दिकत तील रिसेंटली इड़ाज यूज्ड ओनली इन टेमपल काता हाल ही में हाल में तील रिसेंटली हाली से इसको यूज्ड ओनली इन टेमपल अब इसका उप्योग क्या जाता है कहां मंदिर हां च्थील रिसेंटली इड़ाज वाज्ड ऊज्ड ओनली इन टेमपल कह Works को यूच क्या जाता था सिर्प मंदीर में end of wedding और साधी में the credit for bringing this instrument on to the classical stage goes to Ustaz बिस्मिल्लाग खान credit में स्रे होता है कहता है अरे उसको इस काम का तो स्रे फला हो जाता है यह निक फला जादा संगर्स किये थे तो कहता है the credit of bringing this instrument मैंना पुंगी इस instrument को यहां दिस क्या है पुंगी है निक इस यंद्र को लाने का स्रे कहां लाने का एक classical stage तक सास्त्रिया संगीत तक संगीत का एक higher position है classical stage बार्वजयन समझ लिजिए higher quality higher position तक पहुचाना हुआ classical stage कि वो magician department का terminology है आप समझेंगे समयक साथ अभी खाले जान लिए वो higher position हुआ किसी भी instrument को classical तक पहुचाना मतलब वो higher position तक पहुचाना को दिकर the credit for bringing this instrument on to the classical stage classical stage तक लाने का जो credit है स्रे है goes to उस्ताद बिस्मिल्ला खान उस्ताद बिस्मिल्ला खान को ये स्रे जाता है question पुचेगा कि classical stage तक लाने का भूंगी को स्रे credit किसको जाता है objective है मजा लगेगा the credit the credit of popularizing सेहनाई गोस्टो सेहनाई को पूरा popular करने का credit किसको गया फिर वार वास दा तो इसका होगे दोनमर फिर का वार वास दा एंसेंट यूज अप सेहनाई सेहनाई का प्राचिन यूच क्या था तो का ता यूजड नौबध में यूच क्या जाना था यूजड टू रोयल कोट रोयल कोट में यूज़ क्या ली ता था वर्ण्च दोनमर नएधर वन नोर टू क्या था यांभी क्या जों करना था आक ता य आल तक हम आप क्फिज क्यों करेंगे व curse कि इंआए इनसे टाइम में सहनाई वास पार्ट ऑप दुनावद नवात का एक पार्थ घूए करता था और क्या हुआ करता था ऐसे प्राची नवास का एक गंग हुआ करता था ओल धर रोयल कोट में यूच किया आता है बिल्गूल सही है तूतर क्या हो जागा कारण समझ में आया ना अब आगे वाट इच कंसीडर्ड ऑस्पीसस इन पास्ट पास्ट समय में काता किसको ऑस्पीसस मनाया जाता हूँ हां रंपेट्स ड्रॉम्स सहनाई अल अल अब दीच सहनाई क्या है इंडिस्पेंसेबल का अर्थ क्या है इंसेपरेबल देखो इंडिस्पेंसेबल का अर्थ वा अपरी हार यहां था ने इंडिस्पेंसेबल पार्ट में बोला आवश्यक अंग एक ऐसा अंग जिसको हम हटा ना सके शिपरेट ना कर सके उसको बलेंगे इंडिस्पें 吸asable अब इसका synonym पूछ रहा है कि अब जा सकता है कि रिपेरेबल जिसको रिपेर ने यो हो जाएगा डिस्पेंसेबल ना होगा अबस्य क्यों हो गया अनावस्य हो गया लेकिन अवस्य का हो गया वह चीज जिसको अलग नहीं कर सकते इन से परेवल क्या हो जाएगा अगे बनो at the age of 40 साल की उमर में बिश्मिल्ह एकॉंपे इस एंकल तू द अलहाबाद म्यूजिक कोंफरेंस एकॉंपेड़ी मिन साथ हो जाना बिश्मिल्ह साथ हो चला अपने अंकल का इसका साथ हो गया और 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 तू इसका और तू अन्टेश्य कोंफरेंस कहां चला जाएगा अंकल क सब्सक्राइब सब्सक्राइब किसको बोलते हैं समारो को किसको बोलते हैं यह थो दो कम लिखा ग्यार नहीं होगा रिसाटल में समारो देखें क्या कर रहा है समारो के अंत में उस्ताद फैयाज कौन उस्ताद पैयाज पैटेट द यंग वाज बैक उच्छोटा सा बच्चा का पीट को क्या गया पैटेट क्या एंड सैड और का वर्क हार्ट एंड यू सेल मैक इट करता कथिन परिश्रम को लो तुम यह कर लोग अल इंडियन रेडियो इन लखनाव कहता है लखनाव में जब और इंडिया रेडियो का स्टेशन खुला नाइंटिन थर्टी एड में कैम बिसमिलाज बीग ब्रीग वहां क्या आया बिसमिल्ला का बड़ा सा है हां इन सब्सक्राइब ब्रीक वञिए बड़ा का तुम इन फश्रों अंस सब्सक्राइब क्या लखनाव का अ टुक्तर पेसंदमिल्ण लखनाय का इन लखनव लखनाव में कहता है और इंडिय अ घुटैयृ बृटैवन खुला कब खुला तब कता है केम बिस्मिल्ला बीक ब्रेक बिस्मिल्ला का बहुत बड़ा क्या आया मौका आया अफसर आया ठीक ना मौका मिला अब कहता है वो प्राय सुना जाने वाला एक सहनाई बादक बन गया कहां रेडियो इस्टेशन में और अब आप जो है बिस्मिल्ला ही बजा रहे है बस में रहे है तब कहता है नेम दा चेप्टर वेंस दीस एक्स्टेट हाज बीन टेकन कहता है उस चेप्टर का नाम बताओ जहां से इस एक्स्टेट को लिया गया है अब दस है नाई और बिस्मिल्ला खान लिकाए तो बिस्मिल्ला खान खाले लिजेगा ना आगे बना तो यह नमर हो जाएगा वेंडीड बिस्मिल्ला खान गेट इस फर्स्ट बीक ब्रेक पहला सबसे बड़ा मुका कब मिला यह नमर में है 38 ना 1938 में उसको बिक ब्रेक मिला था मिस बड़ा मुका मिला था क्या हम बिस्मिल्ला खाले बिस्मिल्ला के लिए बड़ा मुका मिला यह आया आगे बना है जब वो इलहाबाद के मुजिक कॉन्फरेंस में सामिल हुआ तो वह कितना साल का था 14 years कितने years के थे 14 years कोई दिकत किसी बच्चे को और एक कोशन अभी आ रहा है the word accompanied means a company means साथ हो जाना तो इसका meaning क्या होगा together with साथ हो जाना solitary अकेला हो जाना isolated अलाग हो जाना alone अकेला कॉनसा हो जाना together with हो जागा साथ में हो लेना ना इस प्रकार तीन पैसेज खताम हो गया अब हम लोग जो करेंगे डारेक्ट अब्जेक्टिव कोशन अंसा ना पढ़ते हैं बताते हैं वो बेंड दप्लेइंग अपुंगी इन रोयल पाइलेस कौन बेंड क्या था और अंग्लियम ने क्या था वेर वाज बिस्मिल्ला खान काशन बौन बिस्मिल्ला खान का जन्म कहा हुआ था अब इस चोड़े में पढ़ा है और दुम्राओं में इसका जन्म वाए न रहेंगा आगे बढ़ते हैं कहता है बिस्मिल्ला खान वाज डीपली एटेज्ड वो डीपली किस से जुड़ा हुआँ था सथलस से गंगा से नर्मादा से लाइटिंग बाता है क्या को बचा बता सकते हो इनका को स्टूडेंट इनको बोला कि आप यहीं रह जाए तो आपके लिए मैं हुब हुब लगाना वलाओ सिटेंपल बना दूट गंगा का धरात नहीं अबाद हो गे ना इतना गंगा से इंकुए टेजमेंट आपना फिर कहता बिस्मिल्ला को वाज बॉन और डॉट डॉट कम इस मिला का 21st मार्स 1916 गर्विज हायस्ट सिविलियन अवार्ड इन 2001 इन बिसमिल्ला खान रिसेव दिसमिल्ला को 2001 में कोन सा सिविलियन आवार्ड मिला था भारत रत्न इसमें है यहाँ सी नमर बारत रात ने है ना बिसमिल्ला खान यूज्स टू सींग डॉट्ट अज चाइиля बिसमिल्ला खान यूज टू सींग गाया करता था डॉट ड़ाट बच्चा के लिए किया गाते थे वह हुदपूरी चैता गाते थे यादा या story है डी मूइस कई आए स्वनार के कारा इसे कर पेंटर के अगा यह पार्बर कर कि आप लूपलक अडिवार के अब रुड़ स्था यह पूलता हमेरे अच्छा लगता है किसको बलते हैं किसको बलते हैं बढ़ाई बढ़ाई इंदी मुस्तों देपड़ाई अब कौन था माम वाज नेम्ड बारवर मने कि सहनाई का नम कौन रखा था बारवर ने रखा था अगे बढ़ा दो वार्ट अट्रेक्टेड बिस्मिल्ला खान दे मौर्श्ट किस चीज ने सबसे ज्यादा अट्रेक्ट किया बिस्मिल्ला खान को इज अंकल्स पार्टिसिपेट दसनाई इस फादर्स अंबीस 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 ने इस अंकल्स पार्टिसपेटिंग फ्लूट फूट नबासरी बासरी में इस का का नक्सान मास्टर साहिब से मेजिस्ट्रेट साथ के रुप में शालब discussing कान गुंजी उठी सहनाई का डारेक्टर कौन था महेश भड़ ही मेश क्या है रे सम्या विजय भड़ हाँ यही था विजय भड़ साना प्रकास महरा वह कौन सा पहला इंडियन था जिसने स्वागत किया करवाया पूरे राष्ट का स्वागत किया सहनाई से कौन क्या था सहनाई से पंद्रगव सुरह 147 को पड़ी जवारल नेव सब के साथ में ना मात्मागंध्य लोग वी थे हैं है हां और मॉजीक उस्ताफ बिस्मिल्लाए खान पुरा ना मता है ना है सान और जिंस है with auditorium समझते हैं auditorium समझिए एक बहुत बड़ा यह जहां कि मैंूजिक बजा आ जाता है मूजिक का लेखा हिसाब आए साब सभाए क्या कर्या है एक जाहँ बगड ळेना आए जेसलेक्ट करना है सेलेक्त करना ना कि उसका कहा कहा हम टेस्ट लेंगे तop auditorium में टेस्ट लिया जाता है उसका auditorium समझे एक बोड़ा हाल हुआ music performance करने का एक हाल हुआ उसका नाम था ताहर मौजीक उस्ताद बिस्मिल्ला घान auditorium ये कहां था बोली उसका में था बहरीन में था तहरान में था तहां था तहरान कहा का capital है एरान तहरान हां हो मैंनी होल्स दिटेक हीम तो ट्रांसपार दपुंगी को बदलने के लिए कितना होल करना पड़ाता है सेवा नोल करना पड़ाता है विचहां था फुलाइंग वर अमोंग खांसाप्स फबरेट हाउंड्स अंड्डा होता है जहां आदमी रहता है हमें साथ को हांट कहते हैं और उसका वह तो अंड्डा है सुबहुत हम देखोंगे वहां बढ़ता है अंड्ड उसको इंग्लिस में बोलते हैं इसे अड्डा बोला वह तो होंड्ड है वीचांग फॉलाइंग वर अमोंग खांसाप्स फबरेट हांड्ड का सबसे फबरेट अड्डा कौन सा जगा था टेंपल अब बालाजी काली टेंपल विश्नु टेंपल लक्ष्मी टेंप टेंष उसमौल प्लेसेक अलिए ध्यार मै थे प्रसूल कानर वा उस्ताइब आप साना झाद शाम का नशर गजी मलाईन तो पिस बेन पूंगी यह जो एंपरार औरंग यह था इन्हों ने पूंगी बेन क्यों कर दिया था विकॉर इठाट स्रील एंड अन प्लिजन साउंड यह तु करांता तो इस प्रकार यह स्टोरी खत्म हो गया बच्चो फिर हम लोग बारी बारी से सभी जेप्टर का अब्जेक्टि क्या व्लोग मिलते हैं आख सुष्टरी मेखल